अंकिता नाम की एक ऐसी लड़की जो अपने पैरों से लिखती है। अभी हम उसके पास हैं और उसका एग्ज़ाम छपरा शहर के राम जयपाल में दिया गया है और B.A पार्ट-2 की एग्ज़ाम देने हुए देने के लिए आई है यहाँ। और इतनी सुंदर लिखावट जो आप तस्वीरों में देख रहे हैं, ये अंकिता लिखी है अभी-अभी। और अंकिता हमारे साथ है, कुछ जानकारी लेते हैं अंकिता से। अंकिता, अ, क्या बनना है? आईएएस बनना है। क्या करिएगा आईएएस बन के? देश की सेवा करना है। हालांकि अंकिता अ, को 2004 से अ, ये बीमारी हुई है और अंकिता के परिजन हमारे साथ हैं, शायद उनकी बहन है। आप बहन हैं उनकी? अ, इनसे हम कुछ जानकारी लेते हैं। अ, कैसे काम करती हैं अंकिता?
पैरों से करती है सभी काम और खा मम्मी खिलाती है खाना पीना, शौचालय उचालय खुद कर लेती है, फ़ोन चला लेती है, टीवी चला लेती है, सब पैर से।
सब कुछ पैर से कर लेती है।
हाँ, सब पैर से चला लेती है।
परेशानी क्या होता है?
परेशानी बस यही हाथ नहीं काम करता है, नहाना धोना सब मम्मी करती है।
मतलब कभी हाथ का अभाव नहीं लगता है अंकिता को?
नहीं, उस सब काम कर लेती है।
हर कब से ये बीमारी हुआ अंकिता को?
पाँच साल की थी तब से।
पाँच साल की थी। अच्छा, अ, और भी इसके पहले मैट्रिक दी होगी, नाइन्थ दी होगी, कैसा रहा इनका पढ़ाई?
हाँ, सब में फर्स्ट डिवीज़न आई है।
सब में फर्स्ट डिवीज़न आई है।
हाँ।
तो देखिए, हमारे जीवन में कभी कोई छोटी मोटी परेशानियां होती है तो हम ये सोचते हैं कि हम कैसे पढ़ाई करें, हमको सुविधा नहीं मिल रही है। पर जिसके पास दोनों हाथ नहीं है उसके अंदर भी इतनी लालसा है पढ़ने की। और अंकिता आज B.A पार्ट-2 के एग्ज़ाम दे रही है, अभी तक हर अ, एग्ज़ाम में क्लियर करके और इतना अच्छे अच्छे रैंक मंगा रही है। तो जब पढ़ने का जुनून हो तो इंसान क्या से क्या नहीं कर सकता है। अभी अंकिता के चाचा हमारे साथ हैं, उनसे हम थोड़ा सा बातचीत करते हैं। अंकिता को हाथ ना होने से क्या-क्या परेशानी होती है?
परेशानी है नहाने धोने, शौच जाने, ये सब चीज़ें खाने में।
कैसे कैसे होता है ये सब?
खाना तो उनकी मम्मी खिलाती हैं और पढ़ाई का तो पैर से ही लिखती हैं वो।
अच्छा,
दिन भर पढ़ ना बोला जाए तो दिन भर पढ़ती हैं।
कितने घंटे पढ़ाई करती है? हाँ।
बोलना पड़ता है, सर में दर्द होता है उसके, इतना पढ़ाई करती है। और टीवी का रिमोट वगैरह जो भी है पैर से चलाती है। एक आध घंटा टीवी देखेगी, फिर चार पाँच घंटा पढ़ाई कर लेती है बराबर से।
अच्छा, अ, कभी ऐसा नहीं होता है कि मतलब हाथ नहीं है अंकिता के पास तो कभी चिढ़पन आता होगा, ये सब वगैरह, स्वभाव कैसा रहता है?
ऐसा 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 स्वभाव नहीं है, ऐसा स्वभाव नहीं है, बहुत खुश मिजाज है। इतना होने के बाद भी मतलब खुश रहती है और पढ़ाई पर ज़्यादा ध्यान देती है।
अंकिता कह रही है कि हमको आईएएस बनना है, आप लोगों का क्या सोच है?
सोच है जितना मतलब अगर सरकार से सहयोग मिलेगा इनको, जो भी अगर व्यवस्था है दिया जाएगा तो आगे हम लोग सपोर्ट में है। मोटिवेशन तो हम लोग का रहता ही है कि लड़की है आगे बढ़े।
और इतना हौसला करती है मतलब मोटिवेशन जितना भी है वो खुद उसके सरकार से अभी तो फ़िलहाल सरकार से ही मांग करेंगे कि मतलब इनका सुविधा जो है, जो ज़रूरत है सामने आगे उसको दिया जाए।
क्या मांग करिएगा सरकार से अंकिता के लिए?
यही चीज़ का मांग है। जो सो कंप्यूटर बोलती है, कंप्यूटर आए और देने के लिए हम लोग घर वाले भी दे सकते हैं, लेकिन उसका कहना है कि नहीं, मैं अपने आप स्वाभिमान के हिसाब से, अपने कि मैं खुद के दम पे सब करना चाहती हूँ।
तत्काल तत्काल क्या चाहिए?
और ये मोटिवेशन जो है, ये पैर से लिखने का कोई बताया नहीं है, ये खुद ब खुद अपने आप सब धीरे धीरे कर लिया ये।
2004 से ये बीमारी हुई।
2004 में तीन साल तो इलाज चला है इसका, उसके बाद में सात आठ से इलाज मैंने सब जगह दिखाया गया, मुंबई भी दिखाया गया, मुंबई के डॉक्टर भी देखे थे, सब जगह देखे थे, एक्सरसाइज बताए थे, एक्सरसाइज से कुछ कुछ तरह से एक्सरसाइज से मतलब कवर हुआ हाथ का ग्रिप, हाथ का जो ग्रिप है कुछ पकड़ नहीं पाती है।
अच्छा, कहाँ पर इलाज चल रहा था? हम्म, अच्छा,
अब परेशानी है कि अब खाना खिलाना और सारी चीज़ें होती है।
तो क्या वो सारी इलाजें अब बंद हो गई हैं?
हाँ, वो खाली सिर्फ वो लोग बताए थे कि एक्सरसाइज आप कराइए, इसका हल एक्सरसाइज है। तो इसके बाद में ये पैर से ही अपना सब चालू कर दी, पैर से। पैर से करते करते सब अपना काम जितना भी है वो पैर से लिखने पढ़ने का सब काम करती है। खाना के टाइम बस, और खाना खाने में भी परेशानी है, खाना भी मतलब धीरे धीरे चबा के, मतलब जैसे नॉर्मल आदमी खाना खाता वैसे जल्दी जल्दी खाना भी नहीं खा सकती है, ये ऐसा है।
हाँ। तो 2005 में अंकिता को मेनिनजाइटिस नामक एक बीमारी हुई और उस बीमारी से अंकिता ग्रसित हुई। हालांकि अंकिता का हाथ हम आपको दिखाते हैं तस्वीरों में, इनका हाथ ठीक है लेकिन मतलब ये उंगली जो है वो खुल नहीं पाता है। अंकिता अपने हाथों से मतलब कुछ कर नहीं पाती है, जो भी करती है ये अपने पैरों से करती है। और, और हौसला इतना बुलंद है कि आज B.A पार्ट-2 की एग्ज़ाम दे रही है। ऑनर्स पेपर क्या था इनका? हिस्ट्री। तो अंकिता को आईएएस बनना है और हम भी सरकार से यही कहेंगे कि जितना हो सके अंकिता के हौसलों में जो बुलंद है उसको और मजबूती करें और भी इनकी सहायता की जाए। छपरा से आर्यन24न्यूज़ के लिए मैं रंजनी सांडिल्य।